सभी को जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है जैहिंद रेक्शन्स पे आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे वाजमा आपके लेटेस्ट एक इंट्रोस्टिंग और एक बहुती दमदार वीडियो लेकराएं जिसमें आप देखेंगे भारत की दो प्रस्टिंग होगी दमदार होगी और आपको बहुत कुछ जानने को भी लिगाती से अंतक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से इंपोर्टेंट और इंफोर्मेटिव वीडियो लाते रहें तो चलिए पहले ये वीडियो द सरतन से चुदा के नारे लगें and I'm really shocked the way कि ऐसा कैसा कोई समुदा आए एक महिला के पीछे महिला के पीछे महिला के पीछे दौर पढ़ता है उसके साथ साथ हम बात करेंगे पर आगे पढ़ने से पहले पहले लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करिए होगा अगर आप तिरुमाला तिरुपती में के जो बोड मेंबर्स हैं उनके एक बोड मेंबर के बारे में बड़ी exclusive information लेकर आएगे जी करेंगे बस हनुमान जी की किरपा और महादेट की किरपा कि मैं समूचा वापिस आई और जिंदा आपके सामने और सब लोगों के साथ मैं बहुर तालाब करने की सलायत में है अदर्वैंस जिस हिसाब से पर्शिम मंगाल में पाकिस्तान के प्रुपगंड़ा पर मेरा प्रहा जा चुका था उसमें से मुझे जिन्दा वापिस आना वो असंबख था ना मुम्किन था लेकिन आज मैं अगर जिन्दा हूं तो जिस हिसाब से मैं अनुमान जी की पूजा करती हूँ, जिस हिसाब से मैं पुरी श्रत्धा और विश्वात के साथ पाटवा करती हूँ, यह बस उसी का नतीज़ा है कि आज मैं आपके सामने हुआ। तो मैं जितने भी लोग मुझे आशिरवात करते हैं, जो संथ, महंत और जो मुझे आशिरवात करते हैं, जो मुझे अपनी दुआउं में रखते हैं, अपनी प्रात्ना में रखते हैं, उन सब की मैं आभारी हूँ और साथ साथ आपकी दिखाइदी जी, आपकी भी मैं आभा जी भगवान राम को चढ़ाने गया था या संतु और महंतो और राम भक्तों के धरम को भश्ट करने के लिए गया था वो एक सो के जी लड़ू भगवान राम के लिए चढ़ावा था या भगवान राम को चढ़ा करके उनका अपमान करना और साथ-साथ उनके भक्तों के धरम को किसी ना किसी कटगरे में खड़ा करने का इंतिजाम रचा गया था मैं पूछना चाहती हूं इस देश की सरकार से कि आखर यह सेक्योलरिसम का कि लड़ु कब तक बाढ़ते रहेंगे हैं और कब तक हिंदो को अंध्भक्त बोला जाएगा गय का मूध पीने वाला बोला जाएगा सर्तम से जुदा किया जाएगा और सर्तम से जुदा के नारे धडल्ले से दिये जाएगे और हिंदों चुप रहेंगे चुप रहेंगे हम आजादी के 78 साल में एंटर कर चुके हैं और सेकेलोरिजम का इतना बड़ा पाठ और इतना जबर्दस्त हम लोगों को पाठ पढ़ा दिया गया है कि एक समुदाए मुसल्मान वो जो चाता है वो करता है पर हिंदू अपने आस्था और अपने विश्वास के लिए भी अपने सनातन धर्म के लिए भी आवाज नहीं उठा पाते हैं बहुत बड़ा खुलासा चंद्रबाबु नाइडू जी ने किया और खुलासा साथ साथ प्रमान के साथ किया प्रमान ये था कि पहले तो लड़ू लिया उन्होंने प्रशाद और फिर उसको जब उन्होंने लैब में भेजा तो ये साफ प्रमान आया कि उस प्रशाद से और जब मोहन रेड़ी से मिली वी सारे पॉलिटिकल पार्टी से कि कभी कोई स्टेलिन आता है और वो सनातन धर्म के मानने वाले को डेंगो और मलेरिया बोल कर निकल जाता है कभी इसी इंडी अलाइंस से तिर्णमुन कॉंग्रेस की सरकार की सुप्रीमों मम्ता बैनेरजी साहबा आती है और वो राम भक्तों को दंगा पास बोल करके निकल जाती है और इस भारत देश में पचीस करोड की आबादी हर रोज हर रोज हिंदूओं को गाली देता है कभी लग जिहाद का शरियंत्र रचा जाता है कभी लैंड जिहाद का शरियंत्र रचा जाता है कभी रिए नहरु सभाभ ने ऐटिकल वहे ऐसा बना दिया कि मंदिरों का मंदिरों का बागडोर सरकार के हाथ में ले लिया लेकिन वही पर वही पर मस्ज़़ देती वही पर मजार रहीं पर करभला था वही nella है contextual μεस्का रहेlegen जामा मस्जिद था वही परताज महल था उसका बागदोर नहीं लिया हाथ में उसका बागदोर हाथ में लिया क्यों नहीं लिया यह कौन सी साजिश है मैं पूछना चाहती हूं कि आज जब इतना बड़ा कुलासा हुआ है या फेस पहुचा है 100 करोड हिंदू को इस देश में और यही ठेस यही ठेस अगर 25 करोड की आबादी को पहुचता तो अभी 70 से जुदा हो रहा होता आज का नहीं जैसे कितने लोग कटे हुए रोड पर पाए जाते मैं पूछना चाहती हूं जब मोहन रेटी से कि उन्होंने अभी प्रेस कॉंफरेंस करके कहा है कि चंद्रबाबु नाइडू के ऊपर एक एन्विस्टिगेशन कमीटी बैटनी चाहिए कि उन्होंने ऐसा बात कहा कैसे मैं पूछना चाहती हूं कि अथॉरिटी की पोजिशन जगमोहन रेडी को किस ने दिया कि आप तिरुपती इतन आपने इसको टेंडर नहीं लिया था जब आपकी सरकार थी जगमोहन रेडी साहब आपकी सरकार थी तो आपने तेंडर अपने किसी खास आत्मे को दिया और आपने 3005 रुपे लेटर में घी करी था कौन सा घी मिलता है 3006 रुपे लेटर में आपने हिंदू के आस्थाओं क वह ठीक वैसे ही आगात पहुंचाया है जैसे राहुल गांदी और नाजीव गांदी बाबर के खब्रिस्तान में जाकर के फूल चड़ाया करता था और सुर्यपातिया पढ़ा करता था मैं पूछना चाहती हूँ कि जब अफ्तार पाटी होती है न तो बहुत सारे हिंदूओं को भी आमंत्रित किया जाता है क्या जो जगमोहन रेड़ी जी ने जो हिंदूओं की परशाद के साथ खेल खेला है क्या वो अफ्तार के साथ खेल खेला जाता तो क्या दिरश्च मिलता भारत में क्या द्रश्मिल लूसरा मैं पूछना चाहती हूं जगमौहन रेड़ी जी से के मंदिर की कमीटी में क्रिश्चा क्या कर रहा था वह तो हिंदू का है मैं बहुत सारे मंदिरों में जिसमें से अवे मुक्टेश्वर स्वामी टेंपल में मुसल्मान जो है वो बॉड़ी मेंबर है और फिर इस ट्वीच को भारते जंता पार्टी के बड़े नेता ने डिलीट कर दिया क्या आपको हिंदु आपको हिंदु अपने आपको पैने में हिंदु की आस्ता को बचाने में खराब लग रहा था तैमफल में क्रिष्ण बोडव मेंबर बना कैसे मैं पूछना चाती हूं कि मंचाएं हुचfang के दख्ल alert बोड मेंबर और बोड का अध्यक्ष बना कैसे दक्षिनेश्वर मंदिर का वो तो मेरे आवाज उठाने की वज़ा से प्राधकिन को हटाया गया दक्षिनेश्वर मंदिर से और किसी दूसरे को बढ़ाया गया जो सनातन धर्म का था मैं पूछना चाहती हूं कि अगर कि लुल माएं हिंद में हिंदुओं की जगा बोड मेंबर में क्यूँ नहीं है। त्योपन में हिंदुओं की जगा क्यूँ नहीं है। मैं पूछना चाती हूं हर एक मदर्से में हिंदू बॉर्ड मेंबर क्यों नहीं है मैं पूछना चाती हूं अजमे शरीफ के बॉर्ड मेंबर में हिंदू क्यों नहीं है डालो हिंदू ओको डालो अगर मुसल्मान रह सकता है मंदिरों के बॉर्ड मेंबर में तो फिर हिंदू क्यों किहां नहीं रह सकता है जमे तोलमाएं हिंद देन के बोर्ड मेंबर वकिस नहीं आपराम लिल्ला के पाट इस्टा में आप धर्म वश्ट करने के लिए एकamasम वक्त remarks नहि망। आप दरंबश्ट कीजिएगा मैं पूछना चाहती हूं आज केंडर की सरकार से कि इतने साल गुदर चुके 3.0 की सरकार आपकी आ गई है आपने अब तक गवरक्षा के लिए एक खास तरीके का क्यों नहीं आपने कोई खानून ले करके आप आए जो गवरक्षा करते हैं वह जो गव रक्षा करते हैं वह बिचार पित जाते द्वाव रक्षा करते उनके गवरक्षा करते हैं उनको पीटा जाता है उनको बेज़ग किया जाता है लेकिन केंडर की सरकार समें aumento कैया थिसको यह कून आप किसार्फ लोग उमिंड करके सारे धर्मों को बराबर का हग दे रहे हैं सारे धर्मों और मख़ग के आस्था को बचाने का बराबर काः हग करोर की आबादी को बुरा लगता है रखने के के लिए तर बंती आई है क्या थतर साल से हिंदु के आस्ता का विश्मास का हिंदु के जो पूजो और अराधना है उसका कोई मौल नहीं है मैं पूछना चाहती हूं कहां गए वो हिंदु जो कभी राम मंदिर के लिए छाती पर गोली खाया करते थे जो कभी मुलाइम सिंग यादभ का सामना करते थे तेर यहीं बनायी है, मंदर यहीं बनायी है, कहां गए वो जिसा आज जितने लोग रामंदर के प्रानफर्टिश्टा में गए थे, आज उनको बाहर आकर के सवाल पूछना चाहिए, कि जगमोहन रेड़ी को फासी की सजा दो नहीं तो हिंदू 100 करोड से उपर रोड पर उतरेगा, बिल्कुल उतरेगा, हम हर रोज देखते हैं, गनपती विसर्चम होता है, तो गुस्ता के रुसूम का नारा लगता है, हम अगर कावड यातरा पर कुछ अपनी टिपने देते ह सर्फ़द से जुदा का नारा तो मेरे लिए लग गया, हम अगर कह देते हैं कि सनातन धर्म labels है फास ब्लाख प्रपेमी कर दी कump हम अगर कह दिये, मादुर्गा की पूजा में करूंगे, तो हम मेरे ओंपर एक सब्लाटे मीक आखे डाल करके सवाल पूछने का वक्त तो आ चुका है। हमने देखा कि तिरुपती बाला जी में जो सब कुछ हो रहा है पर हिंदू अभी भी खामोश है। अभी तक गव रक्षा के उपर कानून क्यों नहीं बनाया है। इस बात पर मैं आजिये खांजी को सपोर्ट भी करता हूँ और उनसे सहमत भी हूँ। आपके इस बारे में क्या विचार है आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिकर जुरू बताएं और वीडियो पसंद आईए। उसे लाइक और शेयर जरू कर दे और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि हम आपके से लेटिस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियो लाते रहें। जै हिंद जै भारत।